Ramvriksh Benipuri जी का रेखा चित्र रसिया। कानों में चांदी की बालियां, गले में चांदी का हैकल, हाथों में चांदी के कंगन और पैरों में चांदी की गोड़ाई। भर बाह की बूटेदार कमीज पहने, काली साड़ी के छोर को गले में लपेटे, गोरे चेहरे पर लटकते हुए कुछ बालों को संभालने में परेशान वह छोटी सी लड़की जो उस दिन मेरे सामने आकर खड़ी हो गई थी, अपने बचपन की उस रज़िया की स्मृति ताज़ा हो उठी जब मैं भी उस दिन अचानक उसके गांव में जा पहुंचा। हाँ, यह मेरे बचपन की बात है। मैं कसाई खाने से रस्सी तुड़ाकर भागे हुए बछड़े की तरह उछलता हुआ अभी अभी स्कूल से आया था और बरामदे की चौकी पर अपना बस्ता सिलेट पटक कर मौसी से छठ में पके ठेकुस लेकर उन्हें कुतर कुतर कर खाता हुआ ढेंकी पर झूला झूलने का मज़ा पूरा करना चाह रहा था कि उधर से आवाज़ आई, देखना बबुआ का खाना मत छू देना। और उसी आवाज़ के साथ मैंने देखा यह अजीब रूप रंग की लड़की मुझसे दो तीन गज आगे खड़ी हो गई। मेरे लिए यह रूप रंग सचमुच अजीब था। ठेठ हिंदुओं की बस्ती है मेरी और मुझे मेले पेठिए में भी अधिक नहीं जाने दिया जाता, क्योंकि सुना है बचपन में मैं एक मेले में खो गया था। मुझे कोई औधड़ लिए जा रहा था कि गांव की एक लड़की की नज़र पड़ी और मेरा उद्धार हुआ। मैं माँ बाप का इकलौता था। माँ चल बसी थी, इसलिए उनकी इस एकमात्र धरोहर को मौसी आँखों में जुगो कर रखती। मेरे गांव में भी लड़कियों की कमी नहीं, किंतु न उनकी ये वेशभूषा न यह रंग रूप। मेरे गांव की लड़कियां कानों में बालियां कहाँ डालती और भर बाँह की कमीज़ भी उन्हें कभी नहीं पहने देखा। और गोरे चेहरे तो मिले हैं, किंतु इसकी आंखों में जो एक अजीब किस्म का नीलापन दिखता वह कहाँ, और समूचे चेहरे की काट भी कुछ निराली ज़रूर। तभी तो मैं उसे एक टक घूरने लगा।
यह बोली थी रसिया की माँ, जिसे प्रायः ही अपने गांव में चूड़ियों की खंचियाँ लेकर आते देखता आया था। वह मेरे आंगन में चूड़ियों का बाजार पसार कर बैठी थी और कितनी ही बहू बेटियां उसे घेरे हुए थी। मुंह से भाव साव करती और हाथ से खरीदारनों के हाथ में चूड़ियां चढ़ाती वह सौदे पटाए जा रही थी। अब तक उसे अकेले ही आते जाते देखा था। हाँ, कभी कभी उसके पीछे मर्द होता जो चूड़ियों की खांची ढोता। यह बच्ची आज पहली बार आई थी और न जाने किस बाल सुलभ उत्सुकता ने उसे मेरी ओर खींच लिया था। शायद वह यह भी नहीं जानती थी कि किसी के हाथ का खाना किसी के निकट पहुंचने से ही छू जाता है। माँ जब अचानक चीख उठी, वह ठिठकी, सहमी। उसके पैर तो वहीं बंध गए, किंतु इस ठिठक ने उसे मेरे बहुत निकट ला दिया, इसमें संदेह नहीं। मेरी मौसी झट उठी, घर में गई और दो ठकुए और एक कसार लेकर उसके हाथों में रख दिए। वह लेती नहीं थी, किंतु अपनी माँ के आग्रह पर हाथ में रख तो लिया, किंतु मुंह से नहीं लगाया। मैंने कहा, खाओ ना, क्या तुम्हारे घर में ये सब नहीं बनते? छठ का व्रत नहीं होता? कितने प्रश्न, किंतु सबका जवाब न में ही, और वह भी मुंह से नहीं, जरा सा गर्दन हिलाकर। और गर्दन हिलाते हिलाते ही चेहरे पर गिरे बाल की जो लटें हिल हिल उठती, वह उन्हें परेशानी से संभालने लगती। जब उसकी माँ नई खरीदारनों की तलाश में मेरे आंगन से चली, रसिया भी उसके पीछे हो ली। मैं खाकर मुंह धोकर अब उसके निकट था, और जब वह चली, जैसे उसकी डोर में बंधा थोड़ी दूर तक घिसटता गया। शायद मेरी भावुकता देखकर ही चूड़िहारनों के मुंह पर खेलने वाली अजस्र हंसी और चुहल में ही उसकी माँ बोली, बबुआ जी रसिया से ब्याह कीजिएगा। फिर बेटी की ओर मुखातिब होती मुस्कुराहट में कहा, क्यों रे रज़िया, यह दूल्हा तुम्हें पसंद है? उसका यह कहना कि मैं मुड़कर भागा। ब्याह एक मुसलमानिन से। अब रज़िया की माँ ठटा रही थी और रज़िया सिमट कर उसके पैरों में लिपटी थी। कुछ देर निकल जाने पर मैंने मुड़कर देखा।
रसिया चुड़िहारिन वह इसी गांव की रहने वाली थी। बचपन में इसी गांव में रही और जवानी में भी, क्योंकि मुसलमानों में गांव में ही शादी हो जाती है ना। और यह अच्छा हुआ क्योंकि बहुत दिनों तक प्रायः ही उससे अपने गांव में ही भेंट हो जाया करती थी। मैं पढ़ते पढ़ते बढ़ता गया। बढ़ने पर पढ़ने के लिए शहरों में जाना पड़ा। छुट्टियों में जब तब आता। इधर रज़िया पढ़ तो नहीं सकी, हाँ बढ़ने में मुझसे पीछे नहीं रही। कुछ दिनों तक अपनी माँ के पीछे पीछे घूमती फिरी। अभी उसके सिर पर चूड़ियों की खजियाँ तो नहीं पड़ी, किंतु खरीदारनों के हाथों चूड़ियाँ पिन्हाने की कला वह जान गई थी। उसके हाथ मुलायम थे, बहुत मुलायम। नई बहुओं की यही राय थी। वे इसी के हाथ से चूड़ियाँ पहनना पसंद करती। उसकी माँ इससे प्रसन्न ही हुई। जब तक रज़िया चूड़ियाँ पहनाती, वह नई नई खरीदारनें फंसाती। रज़िया बढ़ती गई। जब जब भेंट होती, मैं पाता उसके शरीर में नए नए विकास हो रहे हैं, शरीर में और स्वभाव में भी। पहली भेंट के बाद पाया था वह कुछ प्रगल्भ हो गई है। मुझे देखते ही दौड़कर निकट आ जाती, प्रश्न पर प्रश्न पूछती, अजीब अटपटे प्रश्न। देखिए तो ये नई बालियाँ आपको पसंद हैं? क्या शहरों में ऐसी बालियाँ पहनी जाती हैं? मेरी माँ शहर से चूड़ियाँ लाती हैं। मैंने कहा है वह इस बार मुझे भी ले चले। आप किस तरफ रहते हैं वहाँ? क्या भेंट हो सकेगी? वह बके जाती, मैं सुनता जाता। शायद जवाब की ज़रूरत वह भी नहीं महसूस करती। फिर कुछ दिनों बाद पाया वह अब कुछ सकुचा रही है। मेरे निकट आने के पहले वह इधर उधर देखती और जब कुछ बातें करती तो ऐसी चौकन्नी सी कि कोई देख न ले, सुन न ले। एक दिन जब वह इसी तरह बातें कर रही थी कि मेरी भौजी ने कहा, देखियो री रसिया, बबुआ जी को फुसला नहीं लीजियो। वह उनकी ओर देख कर हंस तो पड़ी, किंतु मैंने पाया उसके दोनों गाल लाल हो गए हैं और उन नीली आँखों के कोने मुझे सजल से लगे। मैंने ध्यान दिया, जब हम लोग कहीं मिलते हैं, बहुत सी आंखें हम पर भालों की नोक ताने रहती हैं।
रसिया बढ़ती गई, बच्ची से किशोरी हुई और अब जवानी के फूल उसके शरीर में खिलने लगे हैं। अब भी वह माँ के साथ ही आती है, किंतु पहले माँ की एक छाया मात्र लगती थी। अब उसका स्वतंत्र अस्तित्व है और उसकी छाया बनने के लिए कितनों के दिलों में कसमसाहट है। जब वह बहनों को चूड़ियाँ पहनाती हैं, कितने भाई तमाशा देखने को वहाँ एकत्र हो जाते हैं। क्यों? बहनों के प्रति भ्रातृत्व भाव या रज़िया के प्रति एक अज्ञात आकर्षण वहाँ लाता है उन्हें। जब वह बहुओं के हाथों में चूड़ियाँ ठेलती होती हैं, पतिदेव दूर खड़े कनखियों से देखते होते हैं। क्या अपने नवोढ़ा की कोमल कलाइयों को या इन कलाइयों पर क्रीड़ा करती हुई रज़िया की पताई उंगलियों को? और जैसे रज़िया को इसमें रस मिलता है। पतियों से चुहलें करने से वह बाज नहीं आती। बाबू, बड़ी महीन चूड़ियाँ हैं, ज़रा देखिएगा कहीं चटक न जाएं। पतिदेव भागते हैं, बहुएं खिलखिलाती हैं, रज़िया ठट्टा लगाती है। अब वह अपने पेशे में निपुण होती जाती है। हाँ, रज़िया अपने पेशे में भी निपुण होती जाती थी। चूड़िहारिन के पेशे के लिए सिर्फ यही नहीं चाहिए कि उसके पास रंग बिरंग की चूड़ियाँ हों, सस्ती, टिकाऊ, टटके से टटके फैशन की, बल्कि यह पेशा चूड़ियों के साथ चूड़िहारिनों के बनाव श्रृंगार, रूप रंग नाजौदा भी खोजता है, जो चूड़ी पहनने वालियों को ही नहीं, उनको भी मोह सके जिनकी जेब से चूड़ियों के लिए पैसे निकलते हैं। सफल चूड़िहारिन थी वह। यह रज़िया की माँ भी किसी ज़माने में क्या कुछ कम रही होगी। खंडर कहता है, इमारत शानदार थी। ज्यों-ज्यों शहर में रहना बढ़ता गया, रसिया से भेंट भी दुर्लभ होती गई। और एक दिन वह भी आया जब बहुत दिनों पर उसे अपने गांव में देखा। पाया उसके पीछे एक नौजवान चूड़ियों की खांची सिर पर लिए है। मुझे देखते ही वह सहमी, सिकुड़ी और मैंने मान लिया यह उसका पति है। किंतु तो भी अनजान सा पूछ ही दिया, इस मजूरे को कहाँ से उठा लाई रे?
इसी से पूछिए, साथ लग गया तो क्या करूं? नवजवान मुस्कुराया। रज़िया बिहंसी बोली, यही मेरा खाविंद है मालिक। खाविंद बचपन की उस पहली मुलाकात में उसकी माँ ने दिल्लगी दिल्लगी में जो कह दिया, न जाने वह बात कहाँ सोई पड़ी थी। अचानक वह जगी और मेरी पेशानी पर उस दिन शिकन ज़रूर उठ आई होगी, मेरा विश्वास है। और एक दिन वह भी आया कि मैं भी खाविंद बना। मेरी रानी को सुहाग की चूड़ियाँ पहनाने उस दिन रसिया आई और उस दिन मेरे आंगन में कितनी धूम मचाई इस नटखट ने। यह लूँगी वह लूँगी और ये मुँह मांगी चीज़ें नहीं मिली तो वह लूँगी कि दुल्हन टापती रह जाएगी। हट हट, तू बबुआ जी को ले जाएगी तो फिर तुम्हारा यह हसन क्या करेगा, भौजी ने कहा। यह भी टापता रहेगा बहुरिया, कहकर रज़िया ठट्टा मारकर हंसी और दौड़कर हसन से लिपट गई। ओहो मेरे राजा, कुछ दूसरा ना समझना। हसन भी हंस पड़ा। रसिया अपनी प्रेम कथा सुनाने लगी। किस तरह यह हसन उसके पीछे पड़ा, किस तरह झंझटें आई, फिर किस तरह शादी हुई और वह आज भी किस तरह साया सा उसके पीछे घूमता है। न जाने कौन सा डर लगा रहता है इसे। और फिर मेरी रानी की कलाई पकड़कर बोली, मालिक भी तुम्हारे पीछे इसी तरह छाया की तरह डोलते रहें दुल्हन। सारा आंगन हंसी से भर गया था और उसी हंसी में रज़िया के कानों की बालियों ने अजीब चमक भर दी थी। मुझे ऐसा ही लगा था। जीवन का रथ खुरदुरे पथ पर बढ़ता गया, मेरा भी, रसिया का भी। इसका पता उस दिन चला जब बहुत दिनों पर उससे अचानक पटना में भेंट हो गई। यह अचानक बात तो थी, किंतु क्या इसे भेंट कहा जाए। मैं आजकल ज़्यादातर घर से दूर दूर ही रहता। कभी एकाध दिनों के लिए घर गया, शाम को गया, सुबह भागा। तरह तरह की जिम्मेदारियां, तरह तरह के जंजाल। इन दिनों पटना में, यूँ कहिए पटना सिटी में एक छोटे से अखबार में था, पीर बावर्ची भिश्ती की तरह। यूँ तो लोग समझते कि मैं संपादक ही हूँ। उन दिनों न इतने अखबार थे, न इतने संपादक, इसलिए मेरी बड़ी कदर है, यह मैं जानता। जब कभी दफ्तर से निकलता, देखता लोग मेरी ओर उंगली उठा के फुसफुसा रहे हैं। लोगों का मुझ पर यह ध्यान, मुझे हमेशा अपनी पद प्रतिष्ठा का ख्याल रखना पड़ता।
एक दिन मैं चौक के एक प्रसिद्ध पान वाले की दुकान पर पान खा रहा था। मेरे साथ मेरे प्रशंसक नवयुवक थे। एक दो बुजुर्ग भी आकर खड़े हो गए। हम पान खा रहे थे और कुछ चुहलें चल रही थी कि एक बच्चा आया और बोला, बाबू वह औरत आपको बुला रही है। औरत बुला रही चौक पर? मैं चौंक पड़ा। युवकों में थोड़ी हलचल, बुजुर्गों के चेहरे पर रहस्यमयी मुस्कान भी मुझसे छिपी नहीं रही। औरत कौन? मेरे चेहरे पर गुस्सा था। वह लड़का सिट पिटाकर भाग गया। पान खाकर लोग इधर उधर चले। अचानक पाता हूँ मेरे पैर उस ओर उठ रहे हैं जिस ओर उस बच्चे ने उंगली से इशारा किया था। थोड़ी दूर आगे बढ़ने पर पीछे देखा, परिचितों में से कोई देख तो नहीं रहा है। किंतु इस चौक की शाम की रूमानी फिजा में किसी को किसी और देखने की कहाँ फुर्सत। मैं आगे बढ़ता गया और वहाँ पहुँचा जहाँ उससे पूरब वह पीपल का पेड़ है। वहाँ पहुँच ही रहा था कि देखा पेड़ के नीचे चबूतरे की तरफ से एक स्त्री बड़ी आ रही है और निकट पहुँच कर कह उठी, सलाम मालिक। धक सा लगा, किंतु पहचानते देर नहीं लगी। उसने ज्यों ही सिर उठाया, चांदी की बालियां जो चमक उठी। रसिया, यहाँ कैसे? मेरे मुंह से निकल पड़ा। सौदा सुलफ करने आई हूँ मालिक। तब तो नए किस्म के लोग हो गए ना। अब लाह की चूड़ियाँ कहाँ किसी को भाती है। नए लोग, नई चूड़ियाँ, साथ सिंगार की कुछ और चीज़ें भी ले जाती हूँ। पाउडर, क्लिप, क्या क्या चीज़ें ना। नया ज़माना, दुल्हनों के नए मिजाज। फिर ज़रा सा रुक कर बोली, सुना था आप यहीं रहते हैं। कहाँ रहते हैं मालिक? मैं तो अक्सर आया करती हूँ। और जब तक पूछूं कि अकेली हो या कि एक अधवयस्क आदमी ने आकर सलाम किया। यह हसन था। लंबी लंबी दाढ़ियाँ, पाँच हाथ का लंबा और मुस्तंडा भी। देखिए मालिक, यह आज भी मेरा पीछा नहीं छोड़ता। यह कहकर रसिया हंस पड़ी। अब रसिया वह नहीं थी, किंतु उसकी हंसी वही थी। वही हंसी, वही चुहल। इधर उधर की बहुत सी बातें करती रही और न जाने कब तक जारी रखती कि मुझे याद आया मैं कहाँ हूँ और अब मैं कौन हूँ। कोई देख ले तो। किंतु वह फुर्सत दे तब ना। जब मैंने जाने की बात की, हसन की ओर देख कर बोली, क्या देखते हो, ज़रा पान भी तो मालिक को खिलाओ। कितनी बार हुमच हुमच कर भरपेट ठूंस चुके हो बाबू के घर।
जब हसन पान लाने चला गया, रज़िया ने बताया किस तरह दुनिया बदल गई है। अब तो ऐसे गांव हैं जहां के हिंदू मुसलमानों के हाथ से सौदे नहीं खरीदते। अब हिंदू चूड़िहारने हैं, हिंदू दर्जी हैं। इसलिए रज़िया ऐसे खानदानी पेशे वालों को बड़ी दिक्कत हो गई है। किंतु रज़िया ने यह खुशखबरी सुनाई, मेरे गांव में यह पागलपन नहीं, और मेरी रानी तो सिवा रज़िया के किसी दूसरे के हाथ से चूड़ियाँ लेती ही नहीं। हसन का लाया पान खाकर जब मैं चलने को तैयार हुआ, वह पूछने लगी, मेरा डेरा कहाँ है? मैं बड़े पसोपेश में पड़ा। डरिए मत मालिक, अकेले नहीं आऊँगी, यह भी रहेगा। क्या मेरे राजा? यह कहकर वह हसन से लिपट पड़ी। पगली, यह शहर है शहर। यों हसन ने हंसते हुए उससे बाहें छुड़ाई और बोला, बाबू, बाल बच्चों वाली हो गई, किंतु इसका बचपना नहीं गया। और दूसरे दिन पाता हूँ रज़िया मेरे डेरे पर हाजिर है। मालिक, ये चूड़ियाँ रानी के लिए, कहकर मेरे हाथों में चूड़ियाँ रख दी। मैंने कहा, तुम तो घर पर जाती ही हो, लेती जाओ, वहीं दे देना। नहीं मालिक, एक बार अपने हाथ से भी पहना देखिए। वह खिलखिला पड़ी। और जब मैंने कहा, अब इस उम्र में, तो वह हसन की ओर देख कर बोली, पूछिए इससे, आज तक मुझे यही चूड़ियाँ पहनाता है या नहीं। और जब हसन कुछ शर्माया, वह बोली, घाघ है मालिक घाघ, कैसा मुंह बना रहा है इस समय। लेकिन जब हाथ में हाथ लेता है, ठठाकर हंस पड़ी, इतने जोर से कि मैं चौंक कर चारों तरफ देखने लगा। हाँ, तो अचानक उस दिन उसके गांव में पहुंच गया। चुनाव का चक्कर जहां न ले जाए, जिस औगट घाट पर न खड़ा कर दे। नाक में पेट्रोल के धुएं की गंध, कान में साएं साएं की आवाज़, चेहरे पर दर्द गुबार का अंबार, परेशान बदहवास। किंतु उस गांव में ज्यों ही मेरी जीभ घुसी, मैं एक खास किस्म की भावना से अभिभूत हो गया। यह रज़िया का गांव है, यहाँ रज़िया रहती थी। किंतु क्या आज मैं यह भी पूछ सकता हूँ कि यहाँ रज़िया नाम की चूड़िहारिन रहती थी या है? हसन का नाम लेने में भी शर्म लगती थी। मैं वहाँ नेता बनकर गया था। मेरा जय जयकार हो रहा था। कुछ लोग मुझे घेरे खड़े थे। जिसके दरवाजे पर जाकर पान खाऊंगा, वह अपने को बड़भागी समझेगा।
जिससे दो बातें कर लूँगा वह स्वयं चर्चा का एक विषय बन जाएगा। इस समय मुझे कुछ ऊंचाई पर ही रहना चाहिए। जीप से उतरकर लोगों से बातें कर रहा था, या यूँ कहिए कि कल्पना के पहाड़ पर खड़े होकर एक आने वाले स्वर्ण युग का संदेश लोगों को सुना रहा था, किंतु दिमाग में कुछ गुत्थियाँ उलझी थी। जीभ अभ्यासवश एक काम किए जा रही थी, अंतर्मन कुछ दूसरा ही ताना बाना बुन रहा था। दोनों में कोई तारतम्य न था, किंतु इसमें से किसी एक की गति में भी बाधा क्या डाली जा सकती थी कि अचानक लो यह क्या, वह रसिया चली आ रही है। रसिया, वह बच्ची, अरे रसिया फिर बच्ची हो गई। कानों में वे ही बालियाँ, गोरे चेहरे पर वे ही नीली आँखें, वही भर बाँह की कमीज़, वे ही कुछ लटें जिन्हें संभालती बढ़ी आ रही है। बीच में चालीस पैंतालीस साल का व्यवधान। अरे मैं सपना तो नहीं देख रहा? दिन में सपना। वह आती है, गब्बर ऐसी भीड़ में घुसकर मेरे निकट पहुँचती है, सलाम करती है और मेरा हाथ पकड़कर कहती है, चलिए मालिक मेरे घर। मैं भौंचक्का, कुछ सूझ नहीं रहा, कुछ समझ में नहीं आ रहा। लोग मुस्कुरा रहे हैं। नेताजी, आज आपकी कलई खुल कर रही। नहीं, यह सपना है कि कानों में सुनाई पड़ा। एक कह रहा है, कैसी शोख है लड़की, और दूसरा बोलता है, ठीक अपनी दादी जैसी। और तीसरे ने मेरे होश की दवा दी, यह रसिया की पोती है बाबू, बेचारी बीमार पड़ी है। आपकी चर्चा अक्सर किया करती है, बड़ी तारीफ़ करती है। बाबू, फुर्सत हो तो ज़रा देख लीजिए, न जाने बेचारी जीती है या। मैं रज़िया के आंगन में खड़ा हूँ। ये छोटे छोटे साफ सुथरे घर, यह लिपा पुता चिक्कन ढुर ढुर आंगन, भरी पूरी गृहस्थी, मेहनत और दयानत की बेन। हसन चल बसा है, किंतु अपने पीछे तीन हसन छोड़ गया है। बड़ा बेटा कलकत्ता कमाता है, मंझला पुश्तैनी पेशे में लगा है, छोटा शहर में पढ़ रहा है। यह बच्ची बड़े बेटे की बेटी।
दादा का सिर पोते में, दादी का चेहरा पोती में, हूबहू रज़िया। दूसरी रज़िया मेरी उंगली पकड़े आंगन से पुकार रही है, दादी ओ दादी, घर से निकल, मालिक दादा आ गए। किंतु पहली रज़िया निकल नहीं रही। कैसे निकले? बीमारी के मैले कुचैले कपड़ों में मेरे सामने कैसे आए? रसिया ने अपनी पोती को तो भेज दिया, किंतु उसे विश्वास न हुआ कि हवा गाड़ी पर आने वाला नेता अब उसके घर तक आने की तकलीफ कर सकेगा। और जब सुना मैं आ रहा हूँ तो बहुओं से कहा, ज़रा मेरे कपड़े तो बदलवा दो, मालिक से कितने दिनों पर भेंट हो रही है ना। इसकी दोनों पतोहुएं उसे सहारा देकर आंगन में ले आई। रज़िया, हाँ मेरे सामने रज़िया खड़ी थी, दुबली पतली रूखी सूखी। किंतु जब नज़दीक आकर उसने मालिक सलाम कहा, उसके चेहरे से एक क्षण के लिए झुर्रियाँ कहाँ चली गई जिन्होंने उसके चेहरे को मकड़जाल बना रखा था। मैंने देखा उसका चेहरा अचानक बिजली के बल्ब की तरह चमक उठा और चमक उठी वे नीली आंखें जो कोटरों में धंस गई थी। और अरे चमक उठी हैं आज फिर वे चांदी की बालियां। और देखो अपने को पवित्र कर लो। उसके चेहरे पर फिर अचानक लटक कर चमक रही है वे लटें जिन्हें समय ने धो पोंछ कर शुभ्र श्वेत बना दिया है।